नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में Google Pixel 8 Pro vs Samsung Galaxy S22 Ultra 5G का फुल डेप्थ कमपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में 6.4 इंच जब की Galaxy S22 Ultra 5G में 6.4 इंच की लेंध मिलती है विडि की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में 3.01 इंच जब की Galaxy S22 Ultra 5G में 3.07 इंच की विडित मिलती है बात करें थिकनेस की तो दोनों फोन में सेम ही 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Google Pixel 8 Pro में 213 ग्राम्स जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 228 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की Google Pixel 8 Pro से ज़्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में OLED जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में Dynamic AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Google Pixel 8 Pro में 20 रेशियो 9 जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 19 रेशियो 3 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में 6.7 इंच जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 6.8 इंच रेशियो 9 रेशियो स्क्रीन टू बादी रेशियो Google Pixel 8 Pro में 87.13 जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 90.28 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइडेंसिटी की तो Google Pixel 8 Pro में 490 प्रती इंच जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 501 प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो Google Pixel 8 Pro में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में टेली फोटो कैमरा देखने को मिलता है और Galaxy S22 Ultra 5G की बात करें तो इसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, telephoto camera और आखिर में ultra wide camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो Google Pixel 8 Pro में 9 different type के features मिल जाते हैं और Galaxy S22 Ultra 5G की बात करें तो उसमें 10 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Google Pixel 8 Pro में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और Galaxy S22 Ultra 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में Immortalis G715MC 10 जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में Adreno 730 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में Google, Tensor G3 और Galaxy S22 Ultra 5G में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में सेम ही 2 variant देखने को मिलता है और दोनों phone में सेम ही 12 GB, 12 GB की RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Google Pixel 8 Pro में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 256 GB की storage मिलती है जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 256 GB 512 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में नहीं है ओपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में Android V14 जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी Google Pixel 8 Pro में 5050 mAh जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं कलर्स की बात करें तो Google Pixel 8 Pro में 2 कलर्स जबकि Galaxy S22 Ultra 5G में 4 कलर्स option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Google Pixel 8 Pro में 2 variant देखने को मिलते हैं जो कि 12 GB RAM 128 GB स्टोरेज के साथ एक लाग 6,999 रूपीस 12 GB RAM 256 GB स्टोरेज के साथ 1,13,999 रूपीस में मिल जाता है वही अगर बात करें Galaxy S22 Ultra 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं जो कि 12 GB RAM 256 GB स्टोरेज के साथ 1,9999 रूपीस 12 GB RAM 512 GB स्टोरेज के साथ 99,990 रूपीस में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Galaxy S22 Ultra 5G आगे है में कामरा में Galaxy S22 Ultra 5G आगे है फ्रन्स सेलफी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Google Pixel 8 Pro आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पेटिटर फोन की बात करें तो उसमें Google Pixel 6 Pro 5G है दुसरा Vivo X80 Pro 5G है तीसरा Google Pixel 7 Pro 5G है और लास्ट कॉम्पेटिटर फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy Z Flip 4 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना